Hello everyone, so आज मैं आपके साथ दुबारा एक और वीडियो के साथ हूँ और इसमें आज हम डिस्कस करेंगे लिंक लिस्स से रिलेटेड एक और प्रॉब्लम और प्रिविजसली हम एक प्रॉब्लम लिंक लिस्स से हम डिस्कस कर चुके हैं तो कि है फाइंडिंग दूप इन्हें लिंक लिस्स से रिलेटेड ये भी है प्रॉब्लम इंटर्व्यूज में ये भी काफी पूश ही आती है सो एक्चुली उसके continuation में ही ये question बनता है कि loop find out करने के बाद आपको find out करना है कि find the length of that loop सो सबसे पहले अगर आप को पता है कि loop कैसे find out करना है तो ठीक है otherwise आपको नहीं पता है तो आप मेरी वीडियो देख सकते हो और उसका link मैं description में दे दूँगा जो कि floyd cycle detection algorithm है तो वो मैंने अच्छे से discuss करी है so after that अगर जब आपको common point मिल जाता है अगर आप floyd cycle algorithm use कर रहे हैं मतलब slow faster concept अगर आप use कर रहे है slow and fast pointer जो slow ptr है and fast ptr है वो meet कर जाते है common point पे तो जिस भी point पे वो meet करते है तो सबसे पहले आपको क्या करना है initialization steps लेने है जो आपके initialization के steps होंगे उसमें included होगा सबसे पहले count को आप one से initialize कर लो तो अगर कोई loop है तो at least one से ही चालू होगा मतलब single node तो exist करेगी ना loop zero length का तो हो नहीं सकता तो at least one length का loop तो exist करेगा तो count को आप one से initialize कर लो और एक temporary node में slow या fast pointer जो भी है क्योंकि दोनों तो same है किसी को भी save करके रख लो okay now and इन में से किसी भी pointer को जिसको भी आप continuation में move कराना चाते हो तो अगर आप slow pointer use करना चाते हो slow pointer slow pointer को क्या करो एक step आगे बढ़ा दो now ये तो हो गया आपका initialization step इसके बाद आपको length find out कैसे करोगे उसकी theoretical understanding आप इस diagram से देख सकते हो suppose ये एक loop था link list में ओके now and ये आप suppose कर लो कि ये आपका common point था जहाँ पे slow pointer और fast pointer meet करे थे so इसके बाद हमें find out करना है कि length क्या होगी इस loop की so कुछ नहीं करना आपको slow pointer को use करोगे ये fast को एक pointer को use कर लो move करने के लिए और temporary कोई भी temporary pointer ले लो जो कि इसको point करेगा तो उसके अंदर ये save कर लो इस node का address ओके now slow pointer को one by one move करो one two three and then four जैसे ही वो यहां पर आएगा जो आपका slow pointer है move कर करके जब slow pointer temporary के बराबर हो जाए उसका वहां पर आप return कर दो count को so basically concept आपको समझ में आ गया होगा आपको करना ही है कि एक temporary pointer ले लेना है उसके अंदर save कर लो वो common point जहां पर slow fast pointer same थे उसके बाद slow pointer को one by one जैसे as usual move करते हैं one by one one by one move करो जब तक temporary not equivalent to slow so इसका logic क्या होगा while temp not equivalent to slow you will increase the count and then slow is equals to slow to the next बस जहां पर भी यह loop break हो जाएगा वहाँ पर आप करा दोगे return c c मतलब count count के अंदर होगी loop की value अंदर्ड मतल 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 मीश चार मोडर बन मतल म करते होगगी inspiring